मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, कैसे बेटा आप सब लोग? चलिए भाई <clears throat> अब हमें शुरुआत करनी है एक नए चैप्टर की जिसका नाम है PHOTOSYNTHESIS. और PHOTOSYNTHESIS बेसिकली तो आप जो है बात करें अपन छोटी क्लास से भी पढ़ते आ रहे होगे यार, ये होता है ग्रीन पार्ट होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, वहाँ पे PHOTOSYNTHESIS करते हैं। कुछ ऑर्गेनेल होता है जिसका नाम क्लोरोप्लास्ट होता है और वहाँ पे PHOTOSYNTHESIS हो रहा है, एक पिगमेंट इन्वॉल्व होता है क्लोरोफिल वगैरह वगैरह वगैरह। पर बेसिकली हम पढ़ने वाले हैं कुछ डीप में कुछ और नॉलेज गेन करेंगे, उसी में कुछ एडअप करेंगे चीज़ों को एक ब्रॉड लेवल पे, एक डिटेल लेवल पे, और बात करेंगे कि यार किस तरीके से क्या है ऑक्सीजन इवॉल्व हो रही है PHOTOSYNTHESIS के अंदर, क्या चीज़ें चल रही, कौन सी साइकिल ऐसी चल रही है वहाँ पे कि ये सारी चीज़ें हो रही है। चलिए आइए शुरुआत करते हैं बेटा PHOTOSYNTHESIS की, समझते क्या है PHOTOSYNTHESIS. बेसिकली जो है साइट PHOTOSYNTHESIS की आपके सामने यहाँ पे शो हो रही है बेटा। अगर मैं PHOTOSYNTHESIS की साइट की बात करूँ तो लाला बेसिकली क्लोरोप्लास्ट के अंदर हो रही होती है। आपको क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है। और क्लोरोप्लास्ट होते कहाँ है? बेसिकली लीफ मेसोफिल सेल के अंदर, लीफ के अंदर मेसोफिल सेल और मेसोफिल सेल के अंदर होते हैं बेटा, लीफ के अंदर लीफ के अंदर होते हैं मेसोफिल सेल, और मेसोफिल सेल के अंदर बेसिकली आपको क्लोरोप्लास्ट शो हो रहा है यहाँ पे। अगर मैं बात करूँ क्लोरोप्लास्ट जो शो हो रहा है यहाँ पे, जो क्लोरोप्लास्ट शो हो रहा है यहाँ पे, और आपको यहाँ पे शो हो रहा है कि यार बेसिकली यहाँ पे जो है यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट हो रहा है, और उसके अंदर आपको देख सकते हैं कि मेसोफिल सेल के अंदर आपको क्लोरोप्लास्ट दिखेगा। डबल मेम्ब्रेन एनवेलप यहाँ पे है वो, और डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, तीन स्ट्रक्चर डबल जो है दो स्ट्रक्चर डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर या क्या कहते हैं तीन स्ट्रक्चर जो है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है एनसीईआरटी में गिवन है बेटा, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, ये तीनों के तीनों cell organelle double membrane है, सेल ऑर्गेनल है बेटा। तो यहाँ पे अपन क्लोरोप्लास्ट को देखें, डबल मेम्ब्रेन एनवेलप यहाँ पे है, उसके पास एक आउटर मेम्ब्रेन इधर मेम्ब्रेन है, थाइलाकोइड में सॉरी इनको क्लोरोप्लास्ट मेम्ब्रेन अपन बोलते हैं बेटा। यहाँ पे स्टार्च के ग्रेनुल्स आपको दिखाई देंगे, जेनेटिक्स का खुद का एक जेनेटिक मटेरियल यहाँ पे प्रेजेंट है, ग्रेनम यहाँ पे है और स्ट्रोमा यहाँ पे। अब ग्रेनम और स्ट्रोमा होते क्या है, इसके खुद के राइबोसोम भी यहाँ पर है, और थाइलाकोइड्स अपन यहाँ पे कह रहे हैं। तो ग्रेनम और स्ट्रोमा और थाइलाकोइड्स इन तीनों को समझने के लिए अपन को आगे बढ़ना पड़ेगा कि होते क्या है। अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे और क्लियरली आपको चीज़ें दिखाई देगी कि डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, यहाँ पे आउटर और इनर की बात हो रही है, और उसके अलावा बात करेंगे अपन थाइलाकोइड्स और स्ट्रोमा यहाँ पे है। अब जो है liquid envelope encloses a liquid proteinaceous matrix called stroma, एक लिक्विड मैट्रिक्स होता है उसको बेटा स्ट्रोमा कहा जाता है। इसके अंदर एक लिक्विड मैट्रिक्स होता है उसे स्ट्रोमा कहा जाता है। आया समझ में? अगर अपन आगे बात करें बेटा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्ट्रोमा तो है ही सही, उसके अलावा थाइलाकोइड और ग्रेनम या ग्रेना भी है, और लेमिले भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। It contain seventy S ribosome, हम देख चुके हैं सेवेंटी एस राइबोसोम इसके अंदर होते हैं, सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए इसके अंदर होता है। उसके बाद अपन बात करें कि इसके अंदर granular matrix consisting of enzymes of dark reaction, इसके स्ट्रोमा में ये ग्रेनुलर मैट्रिक्स का मतलब किसकी बात कर रहा है? ग्रेनुलर मैट्रिक्स का मतलब किसकी बात कर रहे हैं? अल्टीमेटली स्ट्रोमा की बात कर रहा है यहाँ पे। तो स्ट्रोमा के अंदर बेटा एंजाइम्स ऑफ डार्क रिएक्शन होती है। अब डार्क रिएक्शन क्या होती है ये तो बाद में ही पता चलेगा, बिल्कुल बताऊंगा मैं जब मैं अपन बात करेंगे टाइप्स ऑफ रिएक्शंस की या टाइप्स ऑफ अपन कार्बोक्सिलेशन की, रिडक्शन की, इनकी बात करेंगे बेटा, PHOTOSYNTHESIS की पूरी प्रोसेस की बात करेंगे, तब हम मैं बताऊंगा आपको डार्क रिएक्शन क्या होती है। तो अभी फिलहाल आपको ये समझना है कि स्ट्रोमा के अंदर सभी एंजाइम्स होती है डार्क रिएक्शन की। Stroma consist of flat and sac like structure, आपको बोरे जमे हुए दिख रहे हैं यहाँ पे, और एक एक बोरा जो है वो एक एक बोरा कहलाता है बेटा थाइलेकॉइड। क्या कहलाता है? एक एक बोरा थाइलेकॉइड कहलाता है बेटा। It consist of flat and sac like lamellae called thylakoid से यहाँ पे सैक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं यहाँ पे थाइलेकॉइड्स का। और grana stacks are interconnected by membrane lamellae, और ये पूरा जो है ग्रेनम कहलाता है बेटा। ये पूरा एक इसको अपन क्या कहते हैं? ग्रेना। इस पूरे यूनिट को क्या कहेंगे? ग्रेना। इस पूरे सैक लाइक स्ट्रक्चर को कहेंगे बेटा अपन ग्रेनम, पूरा स्ट्रक्चर जो है। और बीच में जो कनेक्ट कर रहा है एक ग्रेनम को दूसरे ग्रेनम से बेटा, वो है लेमिले, यहाँ पे वो है यहाँ पे लेमिले, और they are connected by membranous lamellae और स्ट्रोमा लेमिले। स्ट्रोमा लेमिले भी अपन उनको कहते हैं या मेम्ब्रेनस लेमिले भी अपन उनको कहते हैं। अगर अपन बात करें फोटो जो है फोटोसिंथेटिक एक्टिव रीजन की, कहने का मतलब ये है कि भैया कहाँ PHOTOSYNTHESIS होगा, ये टॉपिक इसलिए पढ़ रहे हैं कि हमें ये तो पता लगे कि किस वेवलेंथ ऑफ लाइट पे PHOTOSYNTHESIS होने वाला है। हम ये देखने वाले हैं कि हर किसी लाइट पे PHOTOSYNTHESIS नहीं होगा। अरे यार एक चीज़ बताओ, क्या है ना स्कूल में अगर सपोज करो कि कोई टीचर अगर फिजिकल एजुकेशन का है तो क्या वो मैथ्स पढ़ा सकता है, क्या नहीं पढ़ा सकता ना? तो एक पर्टिकुलर एक पर्टिकुलर वेवलेंथ का टीचर ही एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ा सकता है जिसके पास उसकी नॉलेज है। कहने कहने की मतलब ये है कि एक मैथ्स का टीचर कभी फिजिकल एजुकेशन के जो है स्पोर्ट्स नहीं खिला सकता। तो बेसिकली हम यहाँ वो देख रहे हैं कि यार लाइट तो बहुत सारी गिरती है पूरी धरती पे, यूवी लाइट पूरी गिरती है, पर उस यूवी लाइट का कितना पार्ट या कितनी वेवलेंथ जो है PHOTOSYNTHESIS करने के काम में आती है, उसे अपन बेटा फोटोसिंथेटिक एक्टिव रीजन पार कहते हैं। ठीक है, visible light it is a part of electromagnetic radiation having wavelength between 380 to 700 nanometre की 760 नैनोमीटर तक की वहाँ पे जो है वेवलेंथ होती है एक पार के एक विजिबल लाइट स्पेक्ट्रम के अंदर। ये आपके सामने लाइट स्पेक्ट्रम बना हुआ है। It can be further resolve into light of different colours. हम उसको फिर अलग एक वाइट लाइट जो कॉमनली आती है उसको अपन अलग अलग वेवलेंथ की बेस पे अलग अलग उसमें कर सकते हैं। वायलेट की जो वेवलेंथ होती है, वायलेट कलर की जो वेवलेंथ होती है लाइट की, वो है 380 टू 430 नैनोमीटर। इंडिगो या इंडिगो की बात करें तो 430 से 470, ब्लू की बात करें तो 470 से 500, ग्रीन की बात करें तो 500 से 580, येलो की 580 से 600, ऑरेंज की 600 650 और रेड की 650 से बेटा बात करें अपन 760 नैनोमीटर की वेवलेंथ यहाँ पे होती है। तो ये आपको आपको हर एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट आपको दिखाई दे रही है और हर एक पर्टिकुलर उसकी वेवलेंथ रेंज है। ठीक है, अब अपन को समझना है कि भैया किस वेवलेंथ रेंज पे एक्टिवली बात करें अपन तो PHOTOSYNTHESIS होने वाला है। The region between 400 to 700 nanometre, 400 nanometre से लेकर बेटा 700 नैनोमीटर तक के जो एक पूरी रेंज है ना, वेवलेंथ है लाइट की, लाइट की वेवलेंथ की जो रेंज है जिसके अंदर बहुत सारे कलर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे आपको। आपको इस तरह आप 400 से बात करें तो वायलेट, इंडिगो, ब्लू, तो एक तरह से विबग्योर आपको बात करें अपन यहाँ पे देखने को मिलता है। और फोटोसिंथेटिक एक्टिव रीजन सिर्फ 400 से 700 नैनोमीटर की जो है, अब 650 से रेड की अपन बात करते हैं एक सर्टेन वेवलेंथ तक की जाएगी चीज़, 760 पूरा हाई वेवलेंथ तक नहीं जाएगा। तो 400 से 700 नैनोमीटर की जो पूरा रीजन है फोटोसिंथेटिक एक्टिव रीजन कहलाता है, पार कहलाता है। ये, ये बेसिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है बेटा, जिसकी वजह से अपन ये कह रहे हैं कि यहाँ पे जो 400 नैनोमीटर 700 नैनोमीटर की वेवलेंथ है वो यहाँ पे अपन को PHOTOSYNTHESIS करवाएगी।